आज इस सेशन में हम अपना नेक्स्ट टॉपिक डील करते हैं। अभी तक हम जो डील कर रहे थे वो थे acyanotic syndromes, acyanotic disorders हम डील कर रहे थे, बट अब हम साइनोटिक डिसऑर्डर्स डील करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, tetralogy of Fallot. Tetralogy of Fallot, okay. तो ये किसके अंदर आता है? ये साइनोटिक कंडीशंस के अंदर आता है डिसऑर्डर्स, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट होता क्या है। टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट का मतलब है, जो वर्ड है वो आप खुद देख सकते हैं, टेट्रा का मतलब होता है फोर। तो ये एक कार्डियक कंडीशन, ऐसा कार्डियक कंडीशन है जिसमें चार चार चीज़ें एक साथ हो रही है। मैं आपको डायग्राम से यहाँ पे समझा देती हूँ। सपोज़ ये हार्ट है, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, चार चीज़ें हो रही हैं। चार चीज़ें कौन कौन सी हो रही है? सबसे पहले ये जैसे पल्मोनरी आर्टरी है, तो पल्मोनरी आर्टरी का क्या हो रहा है, स्टीनोसिस हो रहा है। स्टीनोसिस का मतलब क्या हो रहा है, नैरो हो रहा है, ठीक है। जो भी बेबीज़ होंगे, जो भी बेबीज़ हैं जिनको टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट है, उसमें क्या है, एक तो सबसे पहले जो पल्मोनरी आर्टरी है वहाँ पे स्टीनोसिस होगा, ठीक है, नैरो हो रखा होगा। दूसरा चीज़ क्या है, VSD, ठीक है, जो वेंट्रिकुलर है, राइट वेंट्रिकुलर और लेफ्ट वेंट्रिकुलर के बीच में क्या होगा, ये सेप्टल डिफेक्ट होगा, VSD जो हम पहले पढ़ चुके हैं। तीसरा कंडीशन इसमें ये है कि यहाँ से जैसे हम नॉर्मल हार्ट में देखते हैं, नॉर्मली हार्ट में क्या होता है, सपोज ये राइट वेंट्रिकुलर है, ये सेप्टम है, ठीक है, एक सेकेंड, ये पल्मोनरी आर्टरी हो गया, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी है, ये सेप्टम है, ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर है, ठीक है, ये राइट वेंट्रिकुलर, ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर। तो लेफ्ट वेंट्रिकुलर का नॉर्मली कहाँ से होता है, यहाँ से ओपनिंग होती है, किसके लिए, आयोटा के लिए, ठीक है, ये आयोटा होता है यहाँ से। आप अगर अच्छे से डायग्राम्स देखेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। यहाँ से क्या जाता है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर से यहाँ से आयोटा जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, जब हम टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट में बात करते हैं तो ओवर राइडिंग ऑफ आयोटा होता है। ओवर राइडिंग ऑफ आयोटा का मतलब है जहाँ पे ये सेप्टल डिफेक्ट है, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट VSD जहाँ पे है, वहीं से आयोटा का ये जो वाल्व है वो कनेक्ट हो जाता है, मतलब ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो इसके वजह से क्या हो रहा है, जो भी यहाँ का ब्लड है, ठीक है, यहाँ पे क्या ब्लड है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किधर को मूव हो जाएगा, ऑक्सीजनेटेड साइड पे, ठीक है। और यहाँ से ये किधर, इधर जाएगा और इधर से फिर सिस्टमिक सर्कुलेशन, ठीक है, पूरा सर्कुलेशन हो रहा है, मतलब ऑल ओवर बॉडी में क्या Then circulate हो रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हो रहा है। ओके, तो इसीलिए हम इसको साइनोटिक डिसऑर्डर बोलते हैं, वो हमने पहले बात करी है। यहाँ पे क्या हो रहा है, right to left shunting of blood. Okay, acyanotic में हमने अभी तक डील किया था कि लेफ्ट टू राइट शंटिंग होता है, ठीक है, यहाँ से ब्लड इधर आता है, लेकिन अब क्या है, यहाँ से ब्लड इधर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे Tetralogy of Fallot में चार कंडीशंस होते हैं। First condition pulmonary stenosis, second condition VSD, third condition जो है ओवरराइडिंग ऑफ आयोटा, मतलब ये दोनों का स्पेस बहुत कम हो जाता है और आसपास रहते हैं, ओवरराइडिंग ऑफ आयोटा। और फोर्थ जो लास्ट वन है that is hypertrophy of ventricular, right ventricular. Okay, तो ये चार चीज़ें हैं जो Tetralogy of Fallot में हम देखते हैं। ये चारों सिम्टम एक ही बेबी में होंगे। इस डिजीज़ को हम क्या बोलते हैं, Tetralogy of Fallot बोलते हैं। ओके, तो मैं एक बार यहाँ पे डेफिनेशन बता देती हूँ। <clears throat> Sorry, definition. Okay, TOF is tetralogy of Fallot, आप इसको शॉर्टकट में TOF लिख सकते हो। Tetralogy of Fallot is congenital cardiac disorder या कार्डियक कंजेनाइटल डिसऑर्डर आप बोल सकते हैं। Congenital disorder which is characterized by four findings. Okay, four findings, कौन कौन से फाइंडिंग्स हमने पढ़े अभी, वो है एक सेकेंड, सॉरी, फोर फाइंडिंग्स है। सबसे पहला क्या है, VSD। Second हमने क्या पढ़ा, पल्मोनरी स्टीनोसिस, पल्मोनरी स्टीनोसिस, यहाँ पल्मोनरी आर्टरी की बात हो रही है, पल्मोनरी स्टीनोसिस। Then next हमने देखा overriding of aorta. Overriding को दूसरा नाम जो होता है, ओवरराइडिंग का दूसरा नाम है डेक्स्ट्रो पोजीशन, ठीक है। डेक्स्ट्रो पोजीशन का मतलब अपनी पोजीशन से, अपनी पोजीशन पे ना होगी कहीं और पोजीशन पे होना, that is dextro position. तो overriding slash dextro position of aorta, ये दोनों चीज़ सेम है। And last one क्या है, hypertrophy of right ventricular, ठीक है। ओके, तो ये है डेफिनेशन क्या होता है Tetralogy of Fallot में। TOF is congenital disorder which is characterized by four findings, that is VSD, pulmonary stenosis, overriding slash dextroposition of aorta and last one is hypertrophy of RV, मतलब right ventricular. Okay, तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नॉर्मली सेम साइनोटिक के जो भी क्लिनिकल सॉरी वो है इटियोलॉजिकल फैक्टर्स, वो मैं यहाँ पे नहीं लिख रही हूँ because सब सेम है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं कि इसका पैथोफिजियोलॉजी क्या होता है। पैथोफिजियोलॉजी मतलब ये कैसे वर्क करता है, तो वो मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझा देती हूँ कि क्या होता है। मैं ऐसे ही डायग्राम बनाऊँगी। ओके, तो हम सपोज करते हैं कि ये VSD है, this is VSD, ठीक है, ये आयोटा है, ये हो गया हमारा आयोटा, इधर से हमारा पल्मोनरी आर्टरी है जिसमें क्या हो रखा है, स्टीनोसिस हो रखा है, ठीक है, और हाँ बस यही, और ये हाइपरट्रॉफी हो रखा है। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या हो रहा है, ड्यू टू पल्मोनरी स्टीनोसिस, ठीक है, ये जो स्टीनोसिस हो रखा है पल्मोनरी का, जो नैरो पल्मोनरी है उसकी वजह से क्या हो रहा है, ब्लड जितना भी ब्लड राइट वेंट्रिकुलर में आता है, आरवी में जितना भी ब्लड आ रहा है वो क्या हो रहा है, लंग्स में नहीं जा पा रहा है, ठीक है। लंग्स में नहीं जाने की वजह से क्या हो रहा है, यहाँ प्रेशर बहुत ज़्यादा बिल्डअप हो रहा है। हमने ये चीज़ बहुत अच्छे से पढ़ा है पहले सेशन में कि जहाँ भी हाई प्रेशर होता है तो हमेशा ब्लड या फिर कोई भी फ्लूइड हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करती है। आरवी में बहुत राइट वेंट्रिकुलर में क्या है, ड्यू टू ब्लड, बहुत ज़्यादा ब्लड होने की वजह से यहाँ क्या है, प्रेशर जो है वो बहुत हाई है। तो अगर ये इधर भी नहीं जा पा रहा है, ऊपर से भी ब्लड आ रहा है, ठीक है, RA से भी ब्लड आ रहा है, तो आप ये ब्लड किधर को जाता है, पूरा ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकुलर में जाएगा। ओके, तो अभी हमने देखा कि प्रेशर जो है वो राइट वेंट्रिकुलर में बहुत ज़्यादा है, तो क्या होगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जाएगा, ठीक है। ब्लड यहाँ से किधर जा रहा है, इधर, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, राइट टू लेफ्ट शंटिंग, ठीक है। ब्लड किधर से मूव कर रहा है, राइट साइड से लेफ्ट साइड, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसके साथ मिल रहा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड के साथ। ओके, अब यहाँ से क्या हो रहा है, जब ब्लड राइट वेंट्रिकुलर से लेफ्ट वेंट्रिकुलर में जाएगा तो लेफ्ट वेंट्रिकुलर में एंट्री पे ही यहाँ पे हमने क्या देख दिया है कि यहाँ पे हो गया है ओवर राइडिंग ऑफ आयोटा, ठीक है। ओवर राइडिंग ऑफ आयोटा मतलब इन दोनों का स्पेस जो है वो ज़्यादा दूर नहीं है, बहुत पास है, जिसकी वजह से क्या होता है, सारा ब्लड जो है वो इधर से आयोटा में चला जाता है, ठीक है।
जितना भी ब्लड राइट वेंट्रिकुलर से आ रहा है वो सारा किधर जाता है, आयोटा के थ्रू सिस्टमिक सर्कुलेशन में चला जाता है। मतलब पूरी बॉडी में क्या जा रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जा रहा है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जब पूरी बॉडी में सर्कुलेट होगा तो कौन सा सिम्टम आपको दिखेगा, साइनोसिस, ठीक है। पूरी बॉडी जो है वहाँ पे ब्लूइश डिस्कलरेशन होना शुरू हो जाता है। ओके, तो ये था पैथोफिजियोलॉजी। नेक्स्ट हम देखते हैं clinical manifestation. Clinical manifestation almost जितने भी हैं वो congenital cardiac disorders जितने भी हैं उनका सेम ही है। इसमें क्या डिफरेंट है वो मैं बता देती हूँ। सबसे पहले जो हम देखेंगे वो क्या है, साइनोटिक स्पेल। साइनोटिक स्पेल, इसका दूसरा नाम हाइपॉक्सिक स्पेल भी होता है। इसके बहुत सारे नाम है, हाइपॉक्सिक स्पेल, बट कुछ कॉमन नेम जो है वो साइनोटिक स्पेल हो गया, हाइपॉक्सिक स्पेल होगा, और नेक्स्ट है टेट स्पेल, ठीक है, ये कॉमन नेम है इनके, ठीक है। ओके, अब इसमें क्या होता है वो मैं बताती हूँ। साइनोटिक स्पेल, हाइपॉक्सिक स्पेल या टेट स्पेल का मतलब ये होता है कि जब भी बेबी खुद को एग्जर्ट कर रहा है, चाहे वो फीडिंग के टाइम पे हो, चाहे वो क्राइंग रोते टाइम पे हो, जब भी बेबी जो है वो कुछ वर्क करने की कोशिश करेगा <coughs> सॉरी, जब भी बेबी कुछ वर्क करने की कोशिश कर रहा है, कुछ हार्ट उसका जो है काम करने की कोशिश कर रहा है, उस टाइम पे क्या होगा, ब्लूइश डिस्कलरेशन हो। ओके, तो साइनोटिक स्पेल हो गया, हाइपॉक्सिक स्पेल हो गया, टेड स्पेल हो गया, ये सारी चीज़ें क्या है, जब भी बेबी खुद को एग्जर्ट करेगा रोने के वजह से या फीडिंग के टाइम पे खुद को जब भी वो एग्जर्ट करेगा तो उस टाइम पे एक तो उनको डिस्निया फील होगा, ठीक है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी होगी, तो वो भी हम लिख सकते हैं यहाँ पे, dyspnoea on exertion, dyspnoea on exertion. और दूसरी चीज़ ये साइनोटिक स्पेल या हाइपॉक्सिक स्पेल, ये सब फेस करेंगे वो जब भी वो खुद को एग्जर्ट करेंगे। साइनोटिक स्पेल या फिर हाइपॉक्सिक स्पेल वगैरह में क्या होता है, जो बॉडी है, लिप्स हो गए, नेल्स हो गए, या बॉडी का जो मतलब फेस का स्किन वगैरह है, ये क्या होता है, ब्लूइश डिस्कलरेशन शुरू हो जाता है, जिससे हमें पता लग जाता है कि जो भी बेबी हैं उनको साइनोसिस हो रहा है, मतलब उनके हार्ट में कोई कंडीशन हो सकता है, right to left shunting of blood हो सकता है। ओके, तो नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या है। इसके अलावा हमने पहले भी बात किया हुआ है कि जो भी जिनको भी कंजेनाइटल कार्डियक प्रॉब्लम है वो बेबीज़ जो है वो वेट गेन नहीं कर पाते हैं प्रॉपर तरीके से, ठीक है। और जब हम बात कर रहे थे सिम्टम्स के, या फिर जब हमने बात की कि कितने डिसऑर्डर्स हैं Tetralogy of Fallot में, तो हमने बोला था कि राइट वेंट्रिकुलर का क्या होता है, हाइपरट्रॉफी होता है, मतलब राइट वेंट्रिकुलर बढ़ जाता है। तो जब भी आप एक्सरे करेंगे या जब भी आप कुछ भी कर रहे हैं तो एक चीज़ दिखती है, वो क्या है, कि राइट वेंट्रिकुलर जो है वो एनलार्ज रहता है, ठीक है, हाइपरट्रॉफी है ना इसका। तो ये किस शेप में दिख रहा है, ये बूट शेप में दिखता है, ठीक है। जब भी आप हार्ट को देखोगे तो वो कुछ इस शेप में दिख रहा है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको बूट शेप बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक मेन क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है इस चीज़ का, Tetralogy of Fallot का, कि जो हार्ट है वो बूट शेप हो जाता है, ठीक है, बूट शेप्ड हार्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट, आप हमेशा इसको ध्यान में रखना कि Tetralogy of Fallot में क्या होता है, हार्ट जो है वो बूट शेप में दिखने लग जाता है। ओके, इसके अलावा जो वेट गेन है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, वेट गेन होता नहीं है, बहुत कम बेबी जो है वो काम कर पाते हैं अच्छे से, और डिस्निया फील हो रहा है उनको, एग्जर्ट नहीं कर पाते हैं, कभी कभी अनकॉन्शियसनेस भी हो जाता है, प्रॉपर ऑक्सीजन जो है वो पहुंच नहीं रहा है, जिसके वजह से बेबी क्या होगा, अनकॉन्शियस भी हो सकता है। ओके, तो ये था क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। इसके बाद हम डील करते हैं कि डायग्नोस्टिक प्रोसीजर्स क्या क्या होते हैं यहाँ पे। तो डायग्नोस्टिक प्रोसीजर्स पूरे सेम है, ऑलमोस्ट सेम यहाँ पे डायग्नोस्टिक प्रोसीजर्स हो रहे हैं। जो पहले हम फिजिकल एग्जामिनेशन, हिस्ट्री टेकिंग कर रहे थे वो कॉमन है। एक्सरे करते हैं ताकि अच्छे से हमें पता लगे कि पूरा मतलब प्रॉपर विजुअलाइजेशन हो पाए। यूएसजी कर रहे हैं ब्लड फ्लो का पता लगाने के लिए, कार्डियक कैथेटराइजेशन कर रहे हैं, ECG कर रहे हैं, इकोकार्डियोग्राफी कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें जो हम पहले डिसऑर्डर्स में हमने किए हैं वो सब इसमें कॉमन है डायग्नोस्टिक प्रोसीजर्स। ओके, नेक्स्ट जो है यहाँ पे वो है मैनेजमेंट। तो हम मैनेजमेंट यहाँ पे डील करते हैं। मैनेजमेंट में क्या क्या करते हैं यहाँ पे हम, सबसे पहले मेडिकल मैनेजमेंट में ह्यूमिडिफाइड O2 देंगे, ठीक है, और ड्राई नहीं दे सकते हैं because अगर ड्राई देंगे तो ब्लीडिंग होने के चांसेस रहते हैं। तो ह्यूमिडिफाइड जो O2 है वो देना है, और बेबी को हमेशा नी चेस्ट पोजीशन में कोशिश करना है कि नी चेस्ट पोजीशन में ही दे या फिर नी चेस्ट पोजीशन में प्रॉपर तरीके से रखें ताकि उनका जो लंग्स है वो प्रॉपर तरीके से काम कर पाए। नेक्स्ट जो है वो हम देंगे मॉर्फिन। ओके, मॉर्फिन हम यहाँ पे इसलिए दे रहे हैं क्योंकि मॉर्फिन क्या करता है, मसल रिलैक्सेंट का काम करता है। तो जो भी कॉन्ट्रैक्शंस हार्ट में हो रहे हैं जिसके वजह से प्रॉपर जब भी बेबी एग्जर्ट कर रहा है जो कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाता है, उस कॉन्ट्रैक्शन को रिलीव करने के लिए यहाँ पे हम क्या दे रहे हैं, मॉर्फिन दे रहे हैं, ताकि जो मसल्स हैं वो थोड़ा बहुत रिलैक्स कर पाए। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं सर्जिकल मैनेजमेंट। सर्जिकल मैनेजमेंट हम क्या क्या दे रहे हैं। सर्जिकल मैनेजमेंट में हम यहाँ पे सबसे पहले करते हैं पैलिएटिव सर्जरी।
Okay, palliative surgery, palliative treatment का मतलब यही होता है कि जब आप किसी भी ट्रीटमेंट, जब आप किसी भी प्रॉब्लम को या किसी भी डिसऑर्डर को आप प्रॉपर तरीके से क्योर नहीं कर पाते हैं, तो जब तक उसका क्योर नहीं मिलता है तब तक उसको ट्रीट करने के लिए, टेम्परेरी बेसिस पे ट्रीट करने के लिए जो ट्रीटमेंट हम प्रोवाइड करते हैं उसको हम पैलिएटिव ट्रीटमेंट बोलते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे पैलिएटिव सर्जरी जो है, पैलिएटिव सर्जरी का मतलब है कि टेम्पररी सर्जरी, जब तक बेबी बड़ा नहीं होता है, थोड़ा 6 मंथ्स या 1 ईयर 2 इयर्स का नहीं होता है, जब उनके जो कार्डियक जितने भी प्रॉब्लम्स है उसको ट्रीट कर पाए, तब तक के लिए पैलिएटिव सर्जरी की जाती है। मतलब थोड़ा बहुत हार्ट में रिपेयर करते हैं ताकि थोड़े दिनों तक बेबी जो है वो सर्वाइव कर पाए। ओके, तो पैलिएटिव सर्जरी जो है वो अगर माइनर Tetralogy of Fallot है, स्मॉल Tetralogy of Fallot है तो करते हैं। इसमें नॉर्मली क्या करना है, जैसे पल्मोनरी स्टीनोसिस है तो पल्मोनरी स्टीनोसिस को ठीक करने के लिए आप कोई स्टेंट वगैरह यूज़ करते हैं। स्टेंट से क्या होगा, जो पल्मोनरी स्टेनोसिस है, जो पल्मोनरी आर्टरी जो नैरो हो रखा है, आप उसको क्या करें, उसके जो नैरो हुआ है उसको थोड़ा सा खोल रहे हैं ताकि जो, एक सेकेंड, ओके, ये हार्ट है, ये पल्मोनरी आर्टरी है, तो ये जो स्टीनोसिस है, यहाँ जो स्टीनोसिस हुआ है, सपोज ये स्टीनोसिस है, ओके, तो ये जो स्टीनोसिस है ये आप क्या कर रहे हैं, पैलिएटिव सर्जरी में आप ये कर सकते हैं कि इस स्टीनोसिस को आप किसी चीज़ से ओपन कर दें। तो अगर आप स्टीनोसिस को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ का जो भी प्रेशर है वो ब्लड जो है वो लंग्स में जा पाएगा, ठीक है, थोड़े टाइम तक के लिए। उसके बाद क्या है, यहाँ पे VSD है। अगर आप VSD को डैकरिन पैचेस से ठीक कर देते हैं, जो हमने पहले सेशन में पढ़ा है, अगर आप VSD को डैकरिन पैचेस लगा के ठीक कर दे रहे हैं तो ये वाला प्रॉब्लम भी, जो राइट टू लेफ्ट शंटिंग वाला प्रॉब्लम है, वो भी सॉल्व हो सकता है। ये परमानेंट नहीं हो सकता है, लेकिन थोड़े टाइम के लिए सपोर्टिव सर्जरी आप जो बोल सकते हैं, तो ये सपोर्टिव सर्जरी हो सकता है। ओके, इसके बाद जो सर्जरी है पैलिएटिव सर्जरी के बाद, that is Blalock Taussig shunt. Sorry, ये first is palliative surgery, second is Blalock surgery, sorry Blalock Taussig shunt.
ओके, अब ब्लालॉक टॉशिंग शंट में क्या कर रहे हैं, यहाँ पे क्या होता है, जो सब क्लेवियन आर्टरी है, ठीक है, सब क्लेवियन मतलब ये क्लेविकल एरिया जो है, जो सब क्लेवियन आर्टरी होगी जो यहाँ से जा रही है, उस आर्टरी को कनेक्ट कर देते हैं पल्मोनरी आर्टरी के साथ, ठीक है। मैं यहाँ नीचे लिख देती हूँ। इसमें क्या हो रहा है, एनास्टोमोसिस हो रहा है। एनास्टोमोसिस का मतलब होता है क्रॉस कनेक्शन, ठीक है। Anastomosis of left subclavian artery to sorry with pulmonary artery. Okay, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सबक्लेवियन आर्टरी को हम कनेक्ट कर रहे हैं किसके साथ, पल्मोनरी आर्टरी के साथ। ओके, अब इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है वो मैं यहाँ समझा देती हूँ। सपोज ये पल्मोनरी आर्टरी है, ये स्टीनोसिस हुआ है, ये नॉर्मल पल्मोनरी आर्टरी है, यहाँ पे क्या हुआ है, स्टीनोसिस हो गया, ये क्या है, आरवी, राइट वेंट्रिकुलर है, ठीक है, और ये सबक्लेवियन आर्टरी है, ठीक है, सबक्लेवियन आर्टरी नॉर्मल अपना ब्लड लेके जा रही है। तो क्या होगा, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, राइट वेंट्रिकुलर में ब्लड है लेकिन स्टीनोसिस की वजह से ब्लड क्या है यहाँ पे प्रॉपर तरीके से जा नहीं रहा है। अगर ब्लड पल्मोनरी आर्टरी से जा नहीं रहा है तो लंग्स को सफिशिएंट ब्लड नहीं मिल रहा है पंप करने के लिए या फिर फिल्टर करने के लिए, और उसकी वजह से फिर राइट वेंट्रिकुलर जो है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर और लेफ्ट एट्रियम को भी ब्लड प्रॉपर अमाउंट में नहीं मिल रहा है। तो ब्लड सप्लाई प्रॉपर चलता रहे उसके लिए क्या करते हैं, सबक्लेवियन आर्टरी और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में एक कनेक्शन फॉर्म कर देते हैं, एनास्टोमोसिस कर देते हैं, ठीक है। क्रॉस कनेक्शन करने से क्या होगा, यहाँ का जो ब्लड है वो नॉर्मल जब फ्लो कर रहा है वो लीक होके किधर आएगा, इधर आएगा, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी में। पल्मोनरी आर्टरी से कहाँ पे जाएगा, लंग्स में जाएगा, लंग्स से कहाँ पे आएगा, लेफ्ट एट्रियम में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकुलर में। तो ये क्या होगा, ये नॉर्मल ब्लड फ्लो जो है वो कंटिन्यूसली चलता रहेगा, ठीक है। तो ये था ब्लैलॉक टॉशिंग शंट या सर्जरी। नेक्स्ट जो हम देखते हैं वो ब्रॉक सर्जरी देखते हैं। Next is Brock surgery.
Okay, Brock surgery में क्या हो रहा है, जो अभी हमने देखा था, जो अभी हमने बात किया था कि ये स्टीनोसिस है, ठीक है, पल्मोनरी में स्टीनोसिस है, तो पल्मोनरी का जो ये स्टीनोसिस है इसको हम करेक्शन करेंगे कैसे, पल्मोनरी वैल्वोटॉमी करके, ठीक है। पल्मोनरी वैल्वोटॉमी क्या होता है, हर एक जगह पे जैसे जो भी ओपनिंग है हार्ट में वहाँ पे क्या होते हैं, वाल्व्स होते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाल्व है तो ये इसको हम क्या बोलेंगे, पल्मोनरी वाल्व बोलेंगे। तो पल्मोनरी वाल्व को हम रिपेयर करेंगे तो उसके वजह से ये जो स्टीनोसिस है, ये जो नैरोइंग ऑफ पल्मोनरी आर्टरी है, इसको हम करेक्ट कर पाएंगे और फिर ब्लड फ्लो जो है वो नॉर्मल हो पाएगा। तो ये थे सर्जरीज। यहाँ पे हमने 3 सर्जरीज पढ़े हैं, palliative surgery, Blalock Taussig shunt और ब्रॉक सर्जरी। I hope आपको ये Tetralogy of Fallot का टॉपिक समझ में आया हो। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you class.